नमस्कार दोस्तों, आप लोग के लिए लेकर आऊँ मैं top twenty M C Q series grammar की। सो नंबर वन में है choose the correct answer she dash to the market every day. यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा? गोस हो जाएगा। क्यों होगा ये? यहाँ पर थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है ना, ये सी सी है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। सी और ही हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता है, तो सी और ई होता है तो हमारा वर्ब में ई एस नहीं तो एस हो जाता है। तो इसमें हमारा क्या है, गोस, ई एस है, तो ये हो जाएगा हमारा correct answer B number. Done. ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होगा तो हमारा क्या यह गोस होगा। अगर आप लोग गोइंग को देख लीजिए तो गोइंग होगा तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब रहना चाहिए था, और गोन भी हेल्पिंग वर्ब में रहना चाहिए था, ये वर्ब थ्री है ना, तो ये सब नहीं है, तो इसलिए ये गोस हो जाएगा। ये गो भी तो हो सकता था, लेकिन यहाँ पर ये सी नहीं होना चाहिए था, आई होना चाहिए था, यू होना चाहिए था, ये सब होता तो क्या आ, क्या क्या होता है यहाँ पर गो होता। तो ये हो गया डन। अभी सेकंड नंबर पे है, यहाँ पर भी देखो आप second number identify the error, हमें कौन सा रॉन्ग आंसर रॉन्ग है, कौन सा वर्ड रॉन्ग है उसको पहचानने के लिए बोल रहे हैं। तो ईच ऑफ स्टूडेंट्स बोल रहे हैं, सभी स्टूडेंट्स मतलब सभी छात्रों, हैव सबमिटेड देयर प्रोजेक्ट, वो छात्रों खुद के क्या वो जो प्रोजेक्ट है उसको सबमिट किया मतलब दिया। अब इसमें देखिए, अब ये कौन सा वाला टेंस में, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है, तो इसमें क्या आता है, हैव वर्ब या हैज, हेल्पिंग वर्ब क्या आता है, हैव और हैज। और यहाँ पे क्या होता है हमारा वर्ब थ्री होता है। वर्ब, ये वर्ब जो है ना सबमिट का मतलब दे, सबमिट करना मतलब देना। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स बोल रहा है, स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स ये तो हो गया हमारा क्या, एक जो ग्रुप का वो नाम ले रहा है, स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स का ग्रुप है, तो ये इसमें क्या हो जाएगा हमारा हैव के बदले में हैज हो जाएगा। अब लोगों को बोल दिया मैंने, जब हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता है सब्जेक्ट, तो क्या हमारा यह हेल्पिंग वर्ब जो है वो ई, ई एस या एस होता है लास्ट में, तो इसमें हो जाएगा हमारा has, student has submitted their project. ये डन हो गया। तो अभी थर्ड नंबर पे है choose the correct sentence. He don't like coffee, he doesn't likes coffee, he does like he doesn't like coffee, he not like coffee. यहाँ पे कौन सा वाला हो जाएगा हमारा चूज करने के लिए बोल रहा है। यह फर्स्ट में तो गल, फर्स्ट में ये फर्स्ट वाला वर्ड जो ये तो गलती हो गया, मतलब ये रॉन्ग, रॉन्ग है। यहाँ पे ही के साथ क्या आता है, मैंने तो बोल दिया था ही और सी के साथ एस या ई एस आता है वर्ब के साथ, तो इसमें नहीं है। तो सेकेंड नंबर पे देखिए आप, सेकेंड नंबर पे ही डजंट लाइक्स कॉफ़ी, यहाँ पर जो ये वर्ब है ये, ये हम दोनों को भी वर्ब ही ले सकते हैं, लेकिन ये हेल्पिंग वर्ब की तरह आ, क्या वर्क करता है ये डू जो है, do not जो है। तो ये हमारा क्या, ये दोनों में भी, दोनों वर्ब में भी क्या है, ये लाइक, लाइक, लाइक में भी एस है और इसमें भी एस है, डजन में भी, तो ये नहीं हो सकता। और ये तीन नंबर पे देखिए आप, तीन नंबर पे क्या ही डजन लाइक कॉफ़ी, ये हो जाएगा हमारा क्या correct answer, he doesn't like coffee, ये हो गया डन। अभी हम, मैं आप लोगों को कहते आ रहा हूँ कि ये क्या वर्ब के साथ क्या एस या ई एस या हेल्पिंग वर्ब या हेल्पिंग वर्ब के साथ एस या ई एस होना चाहिए जब ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता है। अभी चार नंबर पे select the correct preposition, she is fond dash reading, वो क्या पढ़ना अच्छा लगता है बोल रहा है। यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, ये इन तो नहीं होगा, इन अंदर में, अंदर जब अंदर होता है इसको इसमें होता है, और ऑन जब ऊपर होता है तो इसमें, और फोर लिए होता है, और ये ऑफ हमारा ये ऑफ हो जाएगा। Fond, she is fond of reading, वो क्या पढ़ने को अच्छा लगता है बोल रहा है। ये को होता है हमारा, हाँ को या की ऐसा होता है ऑफ, तो ये हमारा हो जाएगा क्या, ऑफ हो जाएगा प्रीपोजिशन इसमें। अभी पाँच नंबर पे विच सेंटेंस is correct, यहाँ पर कौन सा वाला सेंटेंस करेक्ट बोल रहा है, तो हमें सेंटेंस को देखना चाहिए कि ये क्या बोल रहा है, ग्रामर के कौन सा कैटेगरी में आता है, टेंस में आता है या डिग्री में आता है या वॉइस में आता है, ये सब देखना पड़ता है हमें।
तो ए नंबर पे देखिए आप, I have less apple than you, मेरे पास आपसे कम एप्पल है, ऐसा बोल रहे हैं। तो क्या इसमें हम इसको पहचान सकते हैं? ये डिग्री में पड़ता है, जो इसको हम कहते हैं कंपैरेटिव डिग्री। यहाँ पे कौन हमें कैसा पहचानना चाहिए? ये then जो है हम ये पहचान सकते हैं। Then जब ये then कब आता है? जब कंपेयर करते हैं एक दूसरे को, एक दूसरे से कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पर हम then दे देता है। और जब then देता है कंपैरेटिव डिग्री में तो हम एडजेक्टिव में ई आर होना चाहिए, ये ई आर और then हो, होना होना चाहिए, आ, तभी हम इसको कंपैरेटिव डिग्री कह सकते हैं। अगर एडजेक्टिव में ई एस टी होता तो ये हमको, हम इसको सुपरलेटिव डिग्री में नाम देते था, सुपरलेटिव हो जाता। लेकिन यहाँ पे सुपरलेटिव नहीं है, यहाँ पे हम देखना चाहिए then भी then है ना, इसलिए हमें then then भी है और हम then है इसलिए क्या देखना चाहिए, ई आर देखना चाहिए। अभी कौन सा वाला एडजेक्टिव में अभी ये बी नंबर में देखो, आप बी नंबर में क्या एडजेक्टिव के साथ ई आर आ गया और then आ गया, तो ये हमारा जो नीड था ना वो क्लियर हो गया। तो हमारा डाउट क्लियर हो गया कि ये बी नंबर ही है। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो गया, बी नंबर है। आप लोग इसको ध्यान से देखना, आप लोग को डिग्री का क्लास चाहिए तो मुझे बता देना, मैं आप लोग को सिखा दूंगा। तो ये हो गया हमारा बी नंबर डन। अभी ये देखो, fill in the blank if I you and I would apologize बोल रहा है। ये हमारा, इसको ध्यान से देखो, ये I would बोल रहा है, ये हमारा पास्ट पास्ट क्या पास्ट टेंस का फॉर्म है। विल का विल का पास्ट टेंस क्या होता है हमारा, वुड होता है। तो हमारा ये पास्ट टेंस होता है ना, तो पास्ट टेंस का फॉर्म देखना चाहिए कौन सा है पास्ट टेंस। इसमें हमारा ये वाज है ना, ये वाज क्या होता है हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में होता है। आ, ये ये, ये दोनों तो नहीं होगा, ये ये प्रेजेंट टेंस का हो गया एम, और तो ये या फिर तो बी ये नहीं आएगा बी बार, और ये हो गया हमारा वेयर, ये हमारा हो जाएगा पास्ट टेंस का फॉर्म वेयर, ये वेयर आ जाएगा इसमें। तो if I were you I would apologize बोल रहे हैं, मतलब if I would you, मैं आप uh, ये सब बोल रहे हैं कि मैं अगर तेरी जगह में होता, मैं अब uh, कि अपोलोजाइज की माफ़ माफ़ खोजता है, ऐसा बोल रहे हैं। तो ये हो गया डन।
अभी सेवन नंबर पे है they dash finish their homework. अभी इसमें देखो कौन क्या बोल रहा है कि किस टेंस में हम टेंस देखते तो हम हमें देखना चाहिए ये सब्जेक्ट कौन सा क्या बोल रहा है और इसका वर्ब क्या बोल रहा है, ऑब्जेक्ट क्या बोल रहा है, इसको हम देखना चाहिए। तो दे दे के साथ हमें ये यहाँ पे कौन ये जो है ना ये पास्ट परफेक्ट टेंस में आएगा, मतलब क्या प्रेजेंट परफेक्ट में, प्रेजेंट परफेक्ट। ये फिनिश ईडी है ना, ये क्या वर्ब के साथ ईडी है, तो हमें क्या कौन सा वाला कैटेगरी में टेंस कौन सा वाला कैटेगरी में आता है कि परफेक्ट टेंस में आता है। तो यहाँ पर हमें देखना चाहिए, ये तो ये ये तो नहीं होगा, ये पास्ट परफेक्ट में आता है, लेकिन हमारा क्या प्रेजेंट परफेक्ट में बोल रहा है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो है वो पास्ट पास्ट के नहीं बता रहा है, इसमें प्रेजेंट का बता रहा है, मतलब प्रेजेंट मतलब जो हो गया उसको। दे इसमें क्या आ जाएगा, दे के साथ क्या आता है, हैव आता है, हैज नहीं आता। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर तो हैज हैज आ जाता, और इज भी नहीं आएगा, इज भी नहीं आएगा, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का फॉर्म है। और हैड तो प्रेजेंट हैड तो पास्ट परफेक्ट का है, और हमारा क्या चाहिए प्रेजेंट परफेक्ट का चाहिए, तो यह हमारा क्या आएगा हैव आ जाएगा। अगर ये third person singular number subject, अगर थर्ड पर्सन स्पीकर अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता तो क्या ये जो है हमारा हैज हो जाता। यहाँ पर क्या थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर नहीं है, इसलिए क्या हो जाएगा इसमें हैव आ जाएगा। तो ये हो गया डन। अभी एट नंबर पे identify the error, he is best player in team. क्या he is best player in team, वो टीम का बेस्ट प्लेयर है बोल रहा है ऐसा। तो इसमें क्या एरर नहीं, वो एरर नहीं इसमें क्या ये अगर आप देखो तो ही ही के साथ ये थर्ड पर्सन is आता है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ, और बेस्ट बेस्ट प्लेयर ये तो इसमें तो कोई गलती नहीं है, तो ये हमारा एरर हो जाएगा, तो ये एरर आ जाएगा, इसमें कोई गलती नहीं है। अभी नाइन नंबर पे देखो, which of the following sentence is correct. यहाँ पर देखो कौन सा वाला सेंटेंस करेक्ट है, ये सी देखो हमारा सी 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 क्या बोल रहा है, मतलब सी के साथ मैंने आप लोग, मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होता है तो क्या आता है, एस आता है वर्ब के साथ। तो यहाँ पर देखो आप कौन सा वाला में, ये बी नंबर पे रन, सी रन्स फास्ट ऐसा होगा। तो ये हो गया डन। अभी तेरह नंबर पे है choose the correct article, she is honest person. यहाँ पे ऑनेस्ट, यहाँ पे इसको ऑनेस्ट हम एच को नहीं, नहीं लेते, एच को नहीं लेते, इसको हम ऑनेस्ट नहीं बोलते, ऑनेस्ट बोलते हैं। जब हम उच्चारण भावेल का, भावेल का होता है तो हमें कौन सा वाला आर्टिकल लेना चाहिए, एन देना चाहिए, ए नहीं होगा। जब कॉन्सोनेंट लेटर फर्स्ट का कॉन्सोनेंट लेटर होता है तब हम इसको क्या, क्या कहते हैं हम, हम्म, ये ए होता है। तो इसमें कॉन्सोनेंट लेटर है लेकिन उसका जो उच्चारण है वो भावेल है, इसलिए हम इसको क्या एन देगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन, बी नंबर हो जाएगा इसमें। अभी इलेवन नंबर पे fill in the blank with the correct tense, they dash to the party last night. ये पास्ट टेंस का हो गया। ये पास्ट टेंस का फॉर्म कौन सा वाला है, ये वेन है, गो वेन, ये हो जाएगा गो का past tense went, V two verb two मतलब ये वेन हो जाएगा। तो they went party last night मतलब कल पार्टी कल था, ऐसा कल गया था मतलब। अभी ट्वेल्व नंबर पे identify the adjective in the sentence. Adjective कौन सा बोला, हम मैंने बोल रहा था कि आप लोग को कि कलर, कलर और उसका जो शेप है वो जो उसका जो, हम्म, कलर और उसका जो लुक्स है इसको हम क्या एडजेक्टिव बोलते हैं। तो हमें इसमें देखना चाहिए कि इसमें ब्लू, ये ब्लू हमारा क्या समझता है कलर, ये एडजेक्टिव, ये हमारा एडजेक्टिव है ब्लू। हम कलर को एडजेक्टिव बोलते हैं और उसका जो शेप है उसको हम एडजेक्टिव बोलते हैं। तो ये हो गया, ये तो हमारा हो गया नाउन, ये तो वर्ब हो गया। अभी थर्टीन नंबर पे which of the following is compound sentence. इसमें कंपाउंड सेंटेंस बोल रहे हैं, कंपाउंड सेंटेंस पूछ रहे हैं। इसमें कंपाउंड सेंटेंस कौन सा बोल रहा है इसमें देखिए, जो, जो वर्ड जोड़ता है उसको ही हम कंपाउंड सेंटेंस बोलते हैं। इसमें कौन सा वाला है, बी नंबर, ये कंपाउंड सेंटेंस है। यहाँ पर कौन सा वाला वर्ड, ये बात है ना, इसमें हम पहचान गया इसको, ये है कंपाउंड सेंटेंस। ये बात क्या कंपाउंड सेंटेंस होता है, मतलब एक दूसरे को एक दूसरे से एक दूसरे जो वर्ड उसको जोड़ता है उसको हम कंपाउंड सेंटेंस बोलता है। तो इसमें कौन सा वाला वर्ड जोड़ा है, बात ने।
Like tea but she likes coffee ऐसा बोल रहा है। तो ये हो गया बी नंबर, ये बाद है ना, इसलिए हम इसको पहचान गया आसानी से। तो ये हो गया डन। अभी फोर्टी नंबर है, choose the correct form. Each student have must must submit assignment on, ऐसा बोल रहा है। क्या इसमें कौन सा वाला क्या हम्म, मतलब प्रोनाउन आ जाएगा, नाम के बदले जो आता है इसको ही हम प्रोनाउन बोलते हैं। हाँ, तो इसमें क्या the students have, students must submit his और हर देना चाहिए। इसमें क्या उसका, उसका बोल रहे हैं, उसका हिज और हर, उसका क्या सबमिट देना चाहिए, क्या देना चाहिए, असाइनमेंट सबमिट। तो ये हिज और हर हो जाएगा। अगर लड़का होता तो हिज होता, लड़की होता तो हर हो जाता। इसमें क्या स्टूडेंट्स बोल रहे हैं, कोई पार्टिकुलर जेंडर के नहीं, नहीं बता रहे, इसमें क्या हिज और हर हो जाएगा इसलिए। तो इसमें क्या फिफ्टी नंबर पे आ गया हमारा what is what is the passive voice of the chef cook the meal. इसमें पैसिव वॉइस को पहचान बोल रहे हैं हमारा पैसिव एक्टिव वॉइस क्या पैसिव वॉइस, ऐसा एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस ऐसा। हाँ, इसके हम passive voice which is the what is the passive voice बोल रहा है, कौन सा बोला पैसिव वॉइस में। इसमें आप लोग देखिए इसमें क्या subject plus be verb plus और वर्ब थ्री आता है इसका, वर्ब थ्री और प्लस बाय प्रीपोजिशन आता है, और इसमें सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट हो जाता है, ऐसा होता है। तो इसमें देखिए आप आ, कौन सा वाला ऑप्शन में है, ये फर्स्ट वाला देखिए the meal, तो the meal ये सब ये ऑब्जेक्ट जो है the meal जो है वो फर्स्ट में आ जाएगा। तो इसमें क्या तीन में है, तो ये ए नंबर पे भी है, कौन सा वाला में सी नंबर पे भी है और डी नंबर पे है। तो ये डी, डी कौन सा वाला बी नंबर तो कार हो गया। अब देखिए फिर से, और इसमें जो भी है ये कौन सा वाला टेंस में है, प्रेजेंट टेंस में है, प्रेजेंट टेंस में है तो इसका फॉर्म है is, is. तो कौन सा वाला आ जाएगा इसमें, आ, ये यही पर हम पहचान गया इसको, ये प्रेजेंट टेंस में है तो इज आता है इसमें प्रेजेंट टेंस में। अगर पास्ट टेंस में होता तो वाज वेयर ऐसा हो जाता, एम एस आर होता है अगर प्रेजेंट टेंस है तो, तो हम हम पहचान गए कि कौन सा वाला है, ये ए नंबर पे, ए नंबर पे, ए नंबर पे जो था ये सब, ये ऑब्जेक्ट जो है, ये ऑब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट हो गया, और इसका जो बी वर्ब वो आ गया इज, और उसका जो वर्ब थ्री है मतलब वर्ब कौन सा वाला है, ये कुक, कुक जो है रन क्या कुक कुक जो खाना बनाना उसको कहते हैं हम कुक, वो वर्ब जो है वर्ब थ्री हो, हो गया कुक्स, और उसका जो बाय प्रीपोजिशन आ गया, और ये जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट हो गया। तो ये कौन सा बोला हमारा ये नंबर करेक्ट आंसर हो गया। ऐसा पहचानना चाहिए हमें वर्ड्स को देख के। अभी सिक्सटीन नंबर पे which sentence uses the future perfect tense. Future perfect tense, future perfect tense का जो फॉर्मूला है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बता देने, बता दे रहा हूँ। अम, क्या इसमें subject plus, subject plus shall have और will have होता है, शैल हैव और will have, और उसका वर्ब जो है वो वर्ब थ्री होता है और ऑब्जेक्ट ऐसा। तो इसमें का कहाँ पर दिखा will have और शैल हैव देना चाहिए, तो ये कहाँ पर है, ये बी नंबर पे, बी नंबर हम इसको पहचान गए आसानी से। ये शैल हैव और will have, यहाँ पर है will have है, will have, तो ये हो गया हमारा बी नंबर करेक्ट आंसर। अभी इसमें क्या पूछ रहा है seventeen number, identify the adverb in the sentence, he ran quickly to catch the bus. गो ये वो क्या बस को uh, पकड़ने के लिए uh, जोर से भाग रहा है बोल रहा है। इसमें कौन सा वाला आ जाएगा, हम क्या वर्ब का जो हम्म, क्या वो स्थिर बोल, स्थिर का वो जो उसका जो क्या एक्टिविटी करता है उसको ही हम एडजेक्टिव क्या एडवर्ब बोलता है। नाउन का जो नाउन का जो एक्टिविटी है वो उसको क्या आइडेंटिफाई करता है, तो इसको ही हम क्या बोलता है एडजेक्टिव बोलता है। तो इसमें कौन सा वाला है ये क्विकली, क्विकली। अगर फास्ट, फास्ट, फास्ट को फास्ट क्या होता है, फास्टली, क्विक, क्विकली ऐसा ऐसा होता है। तो हमारा क्या वो इस, ये जो फार्म, फार्म है ना, फार्म का क्या बोल रहा है वो कि इसका जो क्या स्थिर है कि, कि जोर जा रहा है कि धीरे जा रहा है, इसको क्या बोल रहा है कि फा-, फार्म का जो एक्टिविटी है उसको बोल रहा है। कौन सा बोला एडवर्ब बोलता है। हाँ, फार्म का, फार्म को कौन बोलता है एडवर्ब, क्या उसका फार्म का जो एक्टिविटी है ना उसको बोल, बोलता है। तो इसलिए क्या ये हमारा क्विकली हो गया। अगर ये इसमें फास्ट हो जाता तो फास्टली हो जाता है ऐसा। तो ये हो गया हमारा quickly B number answer. 18, choose the correct conjunction. I wanted to go for a walk और dash it was running raining. क्या इसमें कंजंक्शन को पहचानने के लिए बोल रहा है। इसमें कंजंक्शन कौन सा है, ये, ये बात है, वो जोड़ता है।
क्या वर्ड को जोड़ता है बट ये एन भी जोड़ता है, फॉर भी जोड़ता है, सो भी जोड़ता है, लेकिन इसमें हम सेंटेंस को देखना चाहिए। I wanted to go for a walk, and इसमें नहीं आता। हम यहाँ पर जो ये, ये जो वर्ड है ना उसको हम कंडीशन को देखना चाहिए कि क्या क्या है उसमें। यहाँ पर तो सो तो नहीं आएगा, फोर तो नहीं आएगा, इसमें क्या आ जाएगा but, but it was raining. लेकिन uh, मैं जब walking, I wanted to go for a walk, मैं जब वॉक करने को के लिए uh, निकला था तो क्या वहाँ पर कि रेनिंग दे रहा था, लेकिन क्या पर बारिश दे रहा था, ऐसा होगा। तो यहाँ पर बार हो जाएगा। अभी नाइनटीन नंबर पे select the correct pronoun, neither of the boys has broke, इसमें कौन सा वाला हो जाएगा हिज, यहाँ पे लड़का लोग है ना इसलिए क्या हिज हो जाएगा, लड़के था तो क्या हर हो जाता। तो ये हो गया डन। अभी ट्वेंटी नंबर लास्ट में है, choose the correct word, I can find my key, I must have left, कौन सा वाला आ जाएगा इसमें देम आ जाएगा, एट होम, ऐसा लेफ्ट देम एट होम। तो ये हो गया ए नंबर। तो हमारा हो गया आज का क्लास। तो thank you for watching guys. आप लोग को कोई डाउट है तो मुझे कमेंट में बता देना, आप लोग को मैंने दिखा दिया है। अगर आप लोग मेरे चैनल को अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए। So thank you for watching guys, धन्यवाद।